नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। जहां कड़कड़ाती ठंड में करीब दो महीने किसान दिल्ली की सीमाओं पर डटे हुए हैं, वहीं ग्रेटर नोएडा में भी अब किसानों ने खुले आसमान के नीचे धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया है। यहां किसान की मांग है कि ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण दिल्ली मुंबई औद्योगिक कॉरिडोर बनाए जाने के लिए किसानों से जमीन अधिग्रहित कर रहा है, जिसमें अस्सी प्रतिशत कार्य अधिग्रहण का हो चुका है। किसानों का कहना है कि प्राधिकरण द्वारा किसानों से ली गई जमीन का उनको उचित मुआवजा नहीं दिया गया है, जिसको लेकर सभी धरना प्रदर्शन पर बैठे हुए हैं। इसे लेकर किसानों से News World India की टीम ने बात की है, सुनिए आप।
देश का अन्नदाता इस वक्त कड़ाके की ठंड में सड़कों पर है, प्रदर्शन कर रहा है, अपनी खेत बाड़ी खेत खलिहान को छोड़कर अपनी मांगों को लेकर संघर्ष करता आ रहा है। मैं इस वक्त ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी के ठीक सामने हूं, जहां पर सैकड़ों की संख्या में किसान भाई धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। क्या कारण है, जानते हैं इनसे। सर, क्या नाम है आपका?
अजब सिंह प्रधान नाम है मेरा जी।
प्रधान जी, किस मांगों को लेकर आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं और ये प्रदर्शन कब तक चलेगा?
देखिए, ये जो नया भूमि अधिग्रहण कानून बना है उसके तहत हमें किसानों को लाभ मिलना चाहिए, लेकिन ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के द्वारा किसानों का शोषण किया जा रहा है और किसानों को बहका करके डायरेक्ट रजिस्ट्री के नाम पर किसानों को लूटा जा रहा है और किसान के परिवार को जो लाभ मिलने चाहिए, जैसे रोजगार है, अन्य सुविधाएं हैं, वो नहीं दी जा रही हैं। इसलिए हम सभी किसानों ने ये निर्णय किया है, जब तक हमारी मांग पूरी नहीं हो जाएगी तब तक हम प्राधिकरण से नहीं जाएंगे।
हमारे साथ और भी किसान भाई हैं। अ, सर, क्या नाम है आपका और कब से आप लोग प्रदर्शन पर बैठे हैं, क्या-क्या मांगे हैं आपकी?
मेरा नाम सुनील फौजी एडवोकेट है और हम यहाँ पर जो धरनारत हैं अपनी समस्याओं को लेकर के आए हैं। काफ़ी लंबे समय से दिल्ली मुंबई औद्योगिक कॉरिडोर के नाम से जो ये परियोजना है, इसके लिए ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण नए भूमि अधिग्रहण का कानून का लाभ ना दे करके सीधे बैनामों से ज़मीन ले रहा है। इसका हम पहले दिन से ही विरोध कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने भोले भाले किसानों को ये बरगला करके ज़मीन ले ली कि भाई हम आपको नए कानून के लाभ दे देंगे बाद में। उसमें चार गुना मुआवजा हमारा बनता है बाजार दर का, और साथ में बीस प्रतिशत प्लॉट है और सभी बालिग बच्चों के लिए रोज़गार है। जितने हमारे भूमिहीन भाई हैं उन सभी के लिए रोज़गार है, उनके लिए आवास की सुविधा का मामला है, गांव के विकास का मामला है। इन मुद्दों को लेकर के हम अपनी बात लेकर के यहाँ पर आए हैं। सबसे बड़ी जो एक हैरत की बात है वो ये है कि नए अधिग्रहण कानून में ये व्यवस्था है कि सारी चीज़ें दी जाएंगी, और जो जियो लखनऊ से दो हज़ार पंद्रह में और दो हज़ार सोलह में पास किया गया उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, उसमें भी ये व्यवस्था है कि यदि सौ एकड़ से ज़्यादा ज़मीन आप खरीदेंगे तो आपको नए कानून के सब लाभ देने पड़ेंगे। इन्होंने कई हज़ार एकड़ ज़मीन खरीद ली है, लेकिन इन्होंने अभी तक भी हमारे लोगों को वो लाभ नहीं दिए हैं जो नए कानून में हैं।
कितने दौर की बैठक हो चुकी है, कितनी दौर की है आप लोग?
जी, लगभग पाँच दौर की बैठक अब तक हो चुकी है और उसमें जिला अधिकारी से लेकर के सीईओ साहब तक हम सभी, हमने सभी को समझाया है और वो बार-बार समय मांग रहे हैं।
जो चीज़ें स्पष्ट हैं कानून में, हमारा कहना ये है वो मिल जानी चाहिए। उसके लिए हमें भटकाया जा रहा है इधर से उधर कि आप वहाँ वार्ता कर लो, वहाँ कर लो। अब हमने निर्णय लिया है कि हम जब तक हमें हमारे अधिकार यहाँ आकर के धरना स्थल पर नहीं सुना दिए जाएंगे तब तक हम अपने घर नहीं जाएंगे।
हमारे साथ कुछ युवा किसान नेता भी, हम उनसे बात करते हैं। 26 जनवरी आ रही है, शासन प्रशासन की पूरी मंशा है कि 26 जनवरी बड़ी शांतिपूर्ण तरीके से निकल जाए बिना किसी टेंशन के। तो क्या अधिकारियों को द्वारा आपको ये भी कहा गया 26 जनवरी से पहले पहले आप लोग जगह खाली कर दें?
नहीं, ऐसा है, हम लोग कोई अशांति यहाँ फैलाने नहीं आए हैं। केवल हम अपनी मांगों को लेकर यहाँ पर एकत्रित हैं और अपनी बात हम कहने लगातार धरना प्रदर्शन के माध्यम से। और हम बताना चाहते हैं कि किसान कभी भी जो है अशांति नहीं फैला सकता, कभी भी वो जो है आक्रोश में आके कोई ऐसी चीज़ें नहीं करता। केवल अपनी मांगों को लेकर वो यहाँ बैठा हुआ है और सरकार और ये प्राधिकरण आज उनकी मांगों को पूरा कर दे तो कल ही वो चला जाएगा।
प्राधिकरण कुल मिलाकर प्राधिकरण के जो अधिकारी हैं यहाँ पर जो बैठे हैं, उनके इनका आरोप है कि उन्होंने कानों में जू रेंग रखी है। हमारे पास हमारे साथ एक और किसान नेता हैं, इनसे बात करते हैं। सर, क्या नाम है आपका?
मनीष भाटी बीडीसी कठेड़ा गांव है जी।
मनीष जी, आप लोग कितना समय हो गया प्रदर्शन को, और आप लोगों के घर में बच्चे हैं, बीवी बच्चे हैं, वो भी आपको याद करते होंगे तो बुलाते होंगे, तो आप क्यों नहीं जा रहे हैं अपने घर?
पहले हमारी जो धरती माँ इन लोगों ने मतलब खदेड़ने का काम कर रहे हैं, जो बेचने का काम कर रहे हैं, औने पौने भाव में जो हमारे किसान भाइयों को बहकाया है, हम उनकी जब तक मांगे पूरी नहीं हो जाएंगे हम यहीं रहेंगे। हमारे लिए ये भी माँ माँ बाप है, भाई बहन जो माता सुबह हमारे साथ बैठी रहती है।
अभी जब तक आपकी मांगे नहीं पूरी नहीं होगी तब तक आप यहीं पर रहेंगे।
हम उठेंगे नहीं यहाँ से, हम उठेंगे नहीं, हम यहीं रहेंगे। इनकी ईंट से ईंट बजा देंगे।
जय जवान जय किसान किसान का नारा देकर आ, सभी किसान भाई यहाँ बैठे हैं। सभी का एक एक मत होकर ये कहना है कि जब तक इनकी मांगें पूरी नहीं हो जाती हैं, प्राधिकरण के अधिकारी, शासन प्रशासन इनकी मांगों को जो कि वाजिब हैं, क्योंकि इनकी खेत गई है, इनकी ज़मीन गई है और उसके अलावा इनके पास कोई और चारा नहीं है जिससे इनके परिवार का पालन पोषण हो सके, इसलिए इनकी मांग भी जायज़ है। लेकिन प्राधिकरण के अधिकारी और लखनऊ बैठे अधिकारी इनकी मांगों पर अभी फ़िलहाल विचार कर रहे हैं। पांचवें दौर की वार्ता हो चुकी है, लेकिन उसमें कोई भी नतीजा नहीं निकला है, इसलिए ये सभी किसान भाई अनिश्चितकालीन धरने पर बैठे हुए हैं। अब देखना यह है कि आगे की वार्ता में क्या निर्णय सामने आता है। Anshuman Yadav, news world India, Greater Noida.
फिलहाल इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। आपको ये रिपोर्ट हमारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।